हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC eTUTOR में। जैसा कि आपको पता है, डी फार्मेसी का जो भी एग्जिट एग्जाम होने वाला है, उस एग्जिट एग्जाम में टोटल आठ सब्जेक्ट से क्वेश्चन बनने वाले हैं। उन आठों सब्जेक्ट में बहुत से ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं जिनसे लगातार हर एक फार्मा कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, चाहे वो जीपैट नाइपर हो, फार्मासिस्ट हो, डीआई हो, तो आपके एग्जिट एग्जाम में भी वो सब्जेक्ट आ रहा है तो उस टॉपिक से भी पर्टिकुलर बनेगा ही बनेगा। तो उसी में फार्मास्यूटिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है या चैप्टर है, उसमें CAPSULE को के बारे में पढ़ना होता है। अब CAPSULE से रिलेटेड अलग-अलग पैरामीटर से क्वेश्चन होते हैं, चाहे तो आपका TYPE OF GELATIN, जो GELATIN से बनता है उसके TYPE OF GELATIN से, उसके ब्लूम स्ट्रेंथ, उसके विस्कोसिटी, अलग-अलग पैरामीटर से क्वेश्चन बनते हैं। तो उन सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक के शॉर्ट शॉर्ट वीडियो हम अपने इस चैनल पे बना रहे हैं, जिससे आपके एग्जिट एग्जाम में वो क्वेश्चन फंसेगा तो आपको हेल्प हो सके। क्वेश्चन भी कराते हैं, टॉपिक भी समझाते हैं और ढेर सारे आपके जो कह सकते हो वो होते हैं, ढेर सारे जो टॉपिक होते हैं ना, उन सभी टॉपिक को हम यहाँ पे अपने चैनल पे बताते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हो, डी फार्मेसी के छात्र हो, तो इस वीडियो में लाइक शेयर कमेंट भी कर दीजिएगा और हमारे चैनल पे बने रहिएगा, जाके डिस्क्रिप्शन को विजिट कर लीजिएगा, वहां पे ढेर सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको मिल जाएंगे। चलिए यार, आज हम इस TYPE OF GELATIN की बात करेंगे कि भैया GELATIN, जब आप देखोगे कि CAPSULE को बनाया जाता है तो CAPSULE को बनाने के लिए जो GELATIN की सेल होती है ना, उस GELATIN के सेल को भी अलग-अलग प्रकार से, अलग-अलग टाइप से ऑब्टेन किया जाता है, अलग-अलग सोर्सेज से ऑब्टेन किया जाता है, तो वहां से क्वेश्चन आपका बनता है। जैसे अब इस स्लाइड में अगर बात किया जाए तो जो GELATIN होता है ना, वो दो सोर्सेज से प्राप्त होता है। एक टाइप वन GELATIN होता है, टाइप ए होता है और एक टाइप बी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से एक क्वेश्चन आपका पक्का बनना है, इसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो टाइप ए GELATIN की बात कर ले तो वो पॉर्क स्किन, जी हाँ, पॉर्क स्किन से प्राप्त होता है, सिंपली यहां से क्वेश्चन बनता है। और टाइप बी आपका ग्रीन बोन यानी कि फ्रेश बोन से प्राप्त होता है। तो भैया एक क्वेश्चन तो ये हो सकता है कि टाइप ए और टाइप बी का सोर्सेज कहां कहां से होता है, तो यहां से क्वेश्चन बनेगा। दूसरा क्वेश्चन ये हो सकता है कि भैया टाइप ए आपका एसिड ट्रीटेड होता है और टाइप बी आपका जो GELATIN होता है वो अल्कली ट्रीटेड होता है, यहां से क्वेश्चन बन सकता है। फिर उसके बाद आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट के पीएच से क्वेश्चन बनता है, सबसे ज्यादा यहां से तो बनता ही बनता है, पीएच से, जीपैट वगैरह में बनता है, तो एग्जिट एग्जाम में भी बन सकता है। तो सर अगर हम बात करते हैं टाइप ए GELATIN का आइसोइलेक्ट्रिक पीएच, ये नाइन होगा और ये इसका फोर पॉइंट सेवन होगा। तो मतलब इस स्लाइड से टोटल तीन क्वेश्चन आपके तैयार हो सकते हैं और तीन क्वेश्चन बन सकते हैं। क्या क्या बन सकता है आपका सोर्स से, आपका टाइप ए की बात कर ले तो पॉर्क स्किन से बनेगा और टाइप बी का सोर्स आपका ग्रीन बोन होगा। वहीं पे टाइप ए आपका एसिड ट्रीटेड होगा और टाइप बी आपका अल्कली ट्रीटेड होगा। टाइप ए का आइसोइलेक्ट्रिक पीएच आपका नौ होगा और टाइप बी का आइसोइलेक्ट्रिक पीएच आपका फोर पॉइंट सेवन होगा। तो अलग अलग जो आपके दोनों टाइप के जिलेटिन के सोर्स है ना, उनका तीनों पैरामीटर आपको याद करके जाना है, तीनों से क्वेश्चन बनेंगे। अब कैसे क्वेश्चन बनेंगे, चलो यहाँ पे एक देख लेते हैं। जैसे एक क्वेश्चन आया था, pork skin use for the preparation of which type of gelatin. भैया पॉर्क स्किन किस टाइप ऑफ जिलेटिन का सोर्स है, टाइप ए का है, टाइप बी का है, दोनों का है या किसी का नहीं। अभी तो देखा कि भैया टाइप ए में पॉर्क स्किन सोर्स होता है और टाइप बी का क्या होता है, ग्रीन बोन होता है। तो टाइप ए वाला हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा। इसी तरीके से पूछ सकता है कि भैया टाइप ए का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट क्या होगा, पीएच क्या होगा, तो वहां से बता सकते हो, है ना। अब यहाँ पे देखो, अब या तो सोर्स से क्वेश्चन बनेंगे, इसका सोर्स याद कर लीजिएगा, या तो भैया एक एसिड ट्रीटेड एक अल्कली ट्रीटेड यहां से बन सकता है, या तो इसके आइसोइलेक्ट्रिक पीएच से। मतलब तीन क्वेश्चन अलग अलग ढंग से इस टॉपिक इस स्लाइड से बन सकते हैं। तो इसको ध्यान दीजिएगा, इसको अच्छे से करिएगा। और इसी तरीके से ढेरों टॉपिक हम अपने चैनल पे बना दिए हैं, उसको भी जाके प्लेलिस्ट से विजिट करिएगा। और अगर हम बात करते हैं सर एग्जिट एग्जाम में सिलेबस क्या होगा, तो सभी को पता है एग्जिट एग्जाम में पीसीआई ने बताया है एक पेपर होगा। पहले बोला था तीन होगा, लेकिन अब एक होगा। साढ़े तीन घंटे की टाइमिंग होगी, एमसीक्यू बेस्ड टोटल क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और इंग्लिश लैंग्वेज में आपका पेपर आएगा। और भैया 50% पासिंग मार्क्स भी तो है, ये क्यों बोल रहे हो? अगर 100 नंबर का पेपर आएगा तो 50 नंबर या उससे ज्यादा आपको लाना अनिवार्य है, नहीं तो आप फेल माने जाओगे। फिर बात करते हैं सब्जेक्ट की, तो सोटिक्स आ रहा है, कोलोजी आ रहा है, कोग्नोसी आ रहा है, केमिस्ट्री आ रहा है, law and ethics, biochemistry, hospital clinical और डीएसबीएम। डीएसबीएम ओल्ड सिलेबस में था, लेकिन ये भी आ रहा है और इससे भी चार पांच क्वेश्चन बन रहे हैं। तो ये जो आठों सब्जेक्ट है ना, इन आठों सब्जेक्ट का कंप्लीट आपको हर एक chapter wise topic wise MCQ देखना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने पड़ेंगे, क्लास करना पड़ेगा। तो उसके लिए हमारे GDC CLASSES APP पे एग्जिट एग्जाम का क्रैश कोर्स अवेलेबल है। जी हाँ, अगर आपको एग्जिट एग्जाम की तैयारी करनी है तो इस एग्जिट एग्जाम के क्रैश कोर्स में आप जुड़ सकते हो। सिंपली इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। क्या इसमें मिलेगा भैया? कंप्लीट आठों सब्जेक्ट का complete chapter wise topic wise आपको एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा लाइव क्लासेस आपकी चल रही है, मिल रही है। लाइव क्लासेस कोई छूट जाती है तो उसकी रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल रहती है और पूरे सिलेबस का ऑलरेडी रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर है। तो आपको कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना है, कहीं भी, भी टॉपिक उठा के पढ़ना है तो रिकॉर्डिंग्स पे जाके पढ़ सकते हो, फिर उसका टेस्ट दे सकते हो, उसके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। कंप्लीट पीडीएफ नोट्स मिलेगा। एग्जिट एग्जाम की यहाँ पे बुक्स आपको घर पे टोटली फ्री जाएंगी, है ना, इस वन ट्रिपल नाइन के कोर्स में। तो ये कोर्स आपका अवेलेबल है, यहाँ पे लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जाके इस क्रैश कोर्स में जुड़ जाइएगा। इससे क्या होगा, एग्जिट एग्जाम की तैयारी तो होगी, एज वेल एज जितने भी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनकी भी तैयारी आप आसानी से कर सकते हो। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं कि भैया आपको डेली इसी कोर्स में, इसी ऐप में 11 बजे, 1 बजे, 3 बजे और 5 बजे डेली आपका क्या चलता है, एमसीक्यू का प्रैक्टिस। लगभग 15,000 से ज़्यादा एमसीक्यू इस श्योर शॉर्ट क्वेश्चन सीरीज में कराया जाएगा। और रात के 9 बजे तो यकीन सीरीज जो चलता है, उस यकीन सीरीज आपका इसी यूट्यूब पे चलता है, लाइव में जाके देख सकते हो। तो एग्जिट एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हो ना, बहुत अच्छे से होगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, आसानी से इस एग्जिट एग्जाम की आप तैयारी कर सकते हो। बस हमारे कोर्स में जुड़ के और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखो, यहाँ पे ढेर सारी अपडेट आती है। एज वेल एज अगर हम बात करते हैं सर एग्जिट एग्जाम का आपको थ्योरी और ऑब्जेक्टिव बुक मंगाना है ना एग्जिट एग्जाम का, तो D pharmacy exit exam at your finger tips, GDC classes app पे जाओगे, इसका नाम डाल देना या इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। कंप्लीट कलर्ड बुक है, हार्ड बाइंडिंग बुक है, पूरा जो भी सिलेबस आ रहा है उस सिलेबस का कंप्लीट थ्योरी है और उस थ्योरी का एमसीक्यू है इधर। तो थ्योरी पढ़ो, एमसीक्यू सॉल्व करो, एक एक टॉपिक का थ्योरी किया उसका एमसीक्यू लगा लिया, थ्योरी किया एमसीक्यू लगा लिया, कॉन्सेप्ट भी क्लियर, एमसीक्यू भी क्लियर है ना। 500-400 के आसपास की बुक है, बहुत ज़्यादा महंगी भी नहीं है। GDC CLASSES APP पे जाना या इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाला हूँ, वहाँ से जाके अपने बुक को मंगा सकते हो। कोई भी डाउट हो तो आप यहाँ पे कमेंट में लिख सकते हो। एज वेल एज इसी चैनल पे जब जाओगे ना तो प्लेलिस्ट सेक्शन जो होगा, जी हाँ प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना, यहाँ पे देख लो मिशन एग्जिट एग्जाम करके इंपॉर्टेंट टॉपिक की प्लेलिस्ट बन चुकी है। अलग अलग जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक एग्जिट एग्जाम में आ रहे हैं, इस टॉपिक को सारा वीडियो देख लोगे ना, छोटा छोटा वीडियो है पाँच सात मिनट दस मिनट का, उसको देख लोगे तो सिंपली आप क्या सारा टॉपिक जहां जहां से क्वेश्चन बनेंगे वो क्लियर हो जाएंगे। श्योर शॉट की प्लेलिस्ट बनी हुई है, एग्जिट एग्जाम का कोई डाउट है उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, अलग अलग मॉडल पेपर, अलग अलग सब्जेक्ट, अलग अलग चीज़ों की यहाँ पे प्लेलिस्ट आपकी मिल जाएगी इसी चैनल पे। तो भैया इस चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर लीजिए। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं बुक मंगाना है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा। साथ ही साथ आपका श्योर शॉट सीरीज हुआ या क्रैश कोर्स हुआ, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाले दे रहा हूँ। बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक के हैं वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट ज़्यादा ज़्यादा देख लीजिएगा, यहाँ पे मैं लास्ट में प्लेलिस्ट भी लगा दूंगा। इसी तरीके से वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। आपके जितने भी डी फार्मेसी के दोस्त हैं जिनको एग्जिट एग्जाम देना है उन तक ये वीडियो जरूर शेयर करें, लाइक से सब्सक्राइब करते रहें। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much, all the very best.